आज का ये कार्यक्रम मैं स्टार्ट नहीं करूंगी नमस्ते, आदाब और सत श्री अकाल से, मैं शुरू करूंगी जय जिनेंद्र से। क्यों? क्योंकि आज हम जो कार्यक्रम देखने जा रहे हैं, जो दर्शकों से हम बात करेंगे आज, वो है खास महावीर जयंती की प्रस्तुति। आज हमसे स्टूडियो में बात करने आ रही हैं श्रीमती निर्मला बैद, जो कि एक जैन परिवार से तो है ही, बट उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी जैन धर्म की सेवा में, जैन धर्म के जो आदर्श है, उनकी जो प्रिंसिपल्स है, उसके बारे में पढ़ाई की। ना केवल पढ़ाई की, बट आज की जो युवा पीढ़ी है, जो बच्चे हैं, उनमें ये वैल्यूज़, उनमें जैन धर्म की प्रिंसिपल्स को अवगत कराती हैं, बच्चों को नैतिकता की पाठशाला लेती हैं, उनके एग्ज़ाम्स कंडक्ट करती हैं। उसका जो प्रैक्टिकल यूज़ है, जो आज की स्थिति में हम उसे कैसे प्रयोग करें, उसकी शिक्षा देती हैं। तो निर्मला जी आज हमें बताने जा रही हैं महावीर जयंती की खासियत के बारे में। निर्मला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के स्टूडियो में। हमसे आज आप बात करने जा रही हैं महावीर जयंती के बारे में। हमें बताइए कि महावीर जयंती की जैन जैनिज़्म में, जैन धर्म में क्या मान्यता है?
अध्यात्म जगत के दिवाकर भगवान महावीर की एक एक रश्मि को कोटि कोटि प्रणाम। उपस्थित महावीर वाणी सुनने वाले श्रोताओं को हमारा भाव भरा जय जिनेंद्र। वह युग और वह संस्कृति बहुत महान होती है जिस धरा पर भगवान महावीर जैसे व्यक्तित्व जन्म लेते हैं। चंदन सूख जाता है पर उसकी शीतलता बनी रहती है। फूल कुमला जाता है पर उसकी इत्र के रूप में सुरभि बनी रहती है। मिट्टी का पुतला मिट्टी में मिल जाता है पर उसका चमकता हुआ व्यक्तित्व अमर बना रहता है। ऐसे ही थे भगवान महावीर। जिस युग में ईसा पूर्व की छठी शताब्दी के पूर्व का युग, उस युग में ऐसे ही महान व्यक्तित्व जैसे लाओत्से, कन्फ्यूशियस, प्लेटो, सुकरात जैसे दार्शनिक और मजे विचार वाले व्यक्तित्व इस धरा पर अवतरित हुए। उसी समय अध्यात्म के जगत में भगवान महावीर भारत भूमि पर अवतरित हुए। भगवान महावीर का जन्म जब हुआ तो उस समय कहते हैं कि इतिहास बताता है कि ग्रहों की उच्च स्थिति थी, चारों तरफ खुशहाली थी और ऐसे ऐसे गए थे जो कभी शायद नहीं मिलते। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, उसमें भगवान महावीर रात्रि की मध्य रात्रि की बेला में रानी त्रिशला की कुक्षी से अवतरित हुए, जन्म लिया।
उनके पिता का नाम राजा सिद्धार्थ था। जब भगवान का जन्म हुआ तो देव देवियां और स्वयं सौधर्म देवलोक से इंद्र धरती पर आए और पूरी धरती प्रकाशमय बन गई। उस समय बहुत खुशहाली हुई। तो स्वयं इंद्र ने उस बच्चे को उठा करके और उसका प्रतिरूप माता के पास रख दिया और मेरू पर्वत पर ले जाकर उनका जन्मोत्सव मनाया, उनको स्नान आदि करवाया और फिर वापस ला करके माता त्रिशला की कुक्षी के पास रख दिया। तो भगवान महावीर के बारे में पूछा जाता है कि ये नामकरण की क्या स्थिति हुई, तो राजा सिद्धार्थ ने कहा कि जब ये बच्चा गर्भ में आया था तब धन धान्य की, सुख संपत्ति की पूरे राज्य में बहुत वृद्धि हुई, तो उस हिसाब से इसका नाम वर्धमान रखा जाए।
जी।
तब सभी ने उसकी सहमति दे दी और उनका नाम वर्धमान रखा गया। बाद में वे ज्ञातपुत्र, महावीर आदि नामों से भी प्रचलित हुए। तो भगवान महावीर ने लगभग अपना जो पहले दीक्षा लेने वाले थे वो अपने माता-पिता के देहावसान के बाद उन्होंने दीक्षा ग्रहण की और वो एक वृक्ष के नीचे उन्होंने बहुत तपस्याएं की, बहुत साधना की।
जी।
उनके जब दीक्षा के विचरण किया उन्होंने साधु बनकर, उनमें अनेकों कष्ट आए। सब कष्टों का उन्होंने बिल्कुल समता से सहन किया। एक संगम नामक देव जिसने एक रात्रि में बीस मारणांतिक कष्ट दिए, फिर भी भगवान समता भाव से उसे सहन करते रहे। और तो और इतने देव राक्षस उनके पास आते, उनकी परीक्षाएं लेते, उन्हें कष्ट देते।
जी।
चंड कौशिक सर्प ने तो इतना कष्ट दिया कि वो ज्यों ही उस सर्प की बाम्बी के पास गए, उसने उन पर डंक मारा और डंक से उनके तो रक्त की बजाय श्वेत दूध की धारा बहने लगी और चंड कौशिक शांत हो गया। तो इस तरह अनेकों कष्ट भगवान के साधना काल में आए, सभी भगवान ने क्षमता से सहन करके उनको पार किया और अपना रास्ता आगे से आगे बढ़ाते गए।
जी।
भगवान ने अनेकों, आप पूछेंगे क्या सिद्धांत थे, क्या दर्शन था, तो उन्होंने अनेकों भगवान महावीर के टाइम में ऐसे ऐसे सिद्धांत, ऐसे ऐसा दर्शन है जो अभी एक नारद जी ने व्यास जी से कहा कि भाई मैं तो इतना ग्रंथ बनाया, इतना बनाया, अभी कोई उपयोगिता नहीं हो रही है।
जी। हम्म।
तो नारद जी ने कहा कि आपने इतना गहन अध्ययन, इतना गहन ग्रंथ बनाया है जो हर एक आदमी इसको पढ़ नहीं सकता, तो आप उनको स्टोरी रूप दीजिए।
तब उन्होंने पूरे ग्रंथों को स्टोरी का रूप दिया, पूरी कहानियाँ बनाई।
अच्छा।
तब वो सबके समझ में आने लगा और उनके ग्रंथों की बहुत महत्ता बढ़ गई। तो इसी प्रकार आचार्य श्री महाप्रज्ञ जी गुरुदेव तुलसी आचार्य महाश्रमण जी ने, तीनों ने और उससे पहले भी कई आचार्यों ने भगवान महावीर को की वाणी को बहुत सी कहानियों के माध्यम से सूक्ष्मता से सरलता से समझाया है।
अच्छा।
तो हर व्यक्ति के वो पल्ले पड़ती है और सब उसमें आत्मसात होते हैं जो सुनने वाले होते हैं।
जी, तो जैसे आप बता रहे थे कि जी, जैसे आप बता रहे थे कि भगवान महावीर की जो वाणी है वो आ, मतलब कई अभी कहानियों के रूप में आ, बताई जा रही है।
तो भगवान ने अहिंसा का सिद्धांत दिया।
तो एक कहानी ये भी है कि जब भगवान महावीर माता त्रिशला के गर्भ में थे तब उनकी माता जी को कई स्वप्न आए, कई पावन स्वप्न आए, जिसकी भी एक आ, मान्यता है जैनों के लिए। दूसरी कहानी ये भी है कि जब भगवान महावीर पैदा हुए तो उनका नाम, जैसे आपने भी बताया, वर्धमान रखा और उसी समय उन सिद्धार्थ, राजा सिद्धार्थ की जो प्रजा थी और जो राज्य था वहाँ पर बहुत खुशहाली थी। तो भगवान महावीर के आने से भी बहुत वहाँ पे और खुशहाली बढ़ गई, चारों तरफ प्रकाश रहा। तो उनके आने से भी बहुत ही एक सेलिब्रेशन वाला माहौल था। एक कहानी ये भी है कि जब भगवान महावीर माता त्रिशला के गर्भ में थे तब उन्होंने कोई हलचल नहीं की कि मेरी माँ को तकलीफ़ ना हो, बट उनकी माँ फिर परेशान हो गई कि कहीं मेरा बच्चा स्वस्थ तो नहीं, सुन हेल्दी तो नहीं। तो ये जो सारा कॉम्बिनेशन है ये बताता है कि जो भगवान महावीर हैं वो भगवान तो है ही, बट वो जितना जुड़े हैं हम सबसे, जुड़े हैं आज की जनता से, जो प्रजा है, तो वो एक ह्यूमिलिटी भी उनमें है। तो इसके बारे में हमें बताइए कि वो स्वप्न का रेलेवेंस क्या है, भगवान महावीर की आज जो टीचिंग्स है उनका क्या रेलेवेंस है।
भगवान महावीर की माता ने जो स्वप्न देखे, चौदह तरह के स्वप्न देखे।
जी।
सिंह है, अमृत का कलश है, कई श्वेत हाथी भी है, कई इस तरह के स्वप्न में चौदह प्रकार के स्वप्न थे।
श्वेत हाथी भी है। जी।
तो राजा सिद्धार्थ ने अपने ज्योतिष को राजमहल में बुलाकर पूछा कि महारानी ने ऐसे स्वप्न देखे हैं, इसका क्या मतलब हुआ? तो सारा पूरा इसके बारे में डिस्कस हुआ और ज्योतिषी ने कहा कि आपके राजमहल में कोई महान व्यक्तित्व आने वाला है जो आपका राज्य बहुत चमकेगा, बहुत प्रकाश में बनेगा, आगे जाकर आपके बहुत परिवार का नाम करेगा।
जी। अरे वाह!
तो इसीलिए ये स्वप्न उसी के बीच में आपके लिए बहुत एक इम्पोर्टेंस रखते हैं।
उसके बाद में हलन चलन नहीं की तो उन्होंने भगवान महावीर ने देखा उनका माता के प्रति इतना ममता था कि मेरी माँ को किसी तरह से तकलीफ न हो, तो उन्होंने हलन चलन बिल्कुल बंद कर दी। और जब देखा कि माता तो इससे दुखी हो रही है, माँ ने देखा मेरा बच्चा कहाँ गया, अब क्या होगा उस बच्चे का, तो उन्होंने गाजे बाजे जितना भी उत्सव हो रहा था सारा बंद करा दिया।
जी। जी।
फिर बच्चे ने देखा अरे माँ तो अवधि ज्ञानी थे, वो जब गर्भ में आए तभी से अवधि ज्ञान हो गया था उनको, तो मेरी माता तो दुखी है, तो उन्होंने वापस हलन चलन शुरू किया।
जी।
और फिर माता को पता चला कि हाँ बच्चा ठीक है, तो फिर गाजे बाजे उत्सव महोत्सव होने लग गए। और इसके बाद जब भगवान के माता पिता देहावसान हो गया तब उन्होंने दीक्षा स्वीकार की थी। अब उन्होंने जो सिद्धांत बताए, मेन तो आज उनकी बहुत आवश्यकता है, अहिंसा का सिद्धांत बताया।
अच्छा। जी। जी।
अहिंसा परमो धर्म है, अहिंसा ही परम धर्म है, अहिंसा ही परम ब्रह्म है, और अहिंसा ही व्यक्ति को सुख शांति देने वाली है। तो अहिंसा भगवती के मंदिर में देव होते हैं दर्दीले दिल के, चमकीले पाषाणों के नहीं। तो उस समय अहिंसा कम थी, जब भगवान महावीर का जन्म हुआ उस टाइम हिंसा ज़्यादा थी, अहिंसा कम थी।
जी।
ये भगवान महावीर के आने के बाद ही, उनकी दीक्षा के बाद ही अहिंसा का बहुत ज़्यादा महत्व हो गया। और अहिंसा से व्यक्ति, भगवान ने कितने ऐसे अहिंसा के प्रति अपना शौर्य दिखाया, वीरता दिखाई, तभी वो महावीर बने।
जी।
तो आज भगवान की अहिंसा के प्रयोगों को आधार बनाकर बहुत से प्रशिक्षण दिए जा रहे हैं।
जी।
एक शस्त्र परिसीमन संधि भी एक ऐसा ही कारगर प्रयोग है। ऐसे ही प्रयोगों की संख्या बढ़े और वो दीर्घ काल तक प्रभावी बने रहे। इससे भी महत्वपूर्ण बात है कि मनुष्य के मस्तिष्क में जो हिंसा के केंद्र है उनको निष्क्रिय कर दिया जाए तो इतनी हिंसा होने की संभावना नहीं, नहीं रहेगी, तभी मानवता की मुस्कान को बचाया जा सकता है। आज हम देख रहे हैं कि यूक्रेन में और रूस में कितना माहौल ख़राब है, कितनी वो जीवों की हिंसा हो रही है, कितने व्यक्ति मर रहे हैं।
जी।
यदि इस समय उनमें कुछ भी समझ हो, कोई भी हो, देखो आज भगवान महावीर की वाणी तो अपने भारत में तो है ही, और भी है, लेकिन ऐसी वाणी यदि दूर दूर तक जाए तो बहुत लाभ हो सकता है।
जी, जो आपने बताया वो एक बहुत ही खूबसूरत एग्जाम्पल है जैन धर्म का जो फाउंडेशन है, जो प्रिंसिपल है। भगवान महावीर ने भी बताया सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, ऐसे पांच प्रिंसिपल्स जो हैं वो जैन धर्म की फाउंडेशन है, जो पिलर्स हैं उनके। सबसे जो महत्वपूर्ण है वो है अहिंसा। अहिंसा का जो परचम है वो उस महात्मा गांधी ने भी लहराया है, जिसकी वजह से आज हमारा देश आज़ाद है। ये जैन धर्म का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फाउंडेशन है जो अभी निर्मला जी बता रही थी। उनका ये भी कहना है कि मेंटल जो वायलेंस है उसे ख़त्म करना चाहिए, जो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए। ये एक बहुत ही अच्छा लेसन है, ये एक बहुत ही खूबसूरत वैल्यू है जो हम आज की जनता, आज की यूथ और आज के हमारे दर्शकों से हम अवगत कराते हैं।
अहिंसा, हिंसा यानी किसी जीव को मार दिया वो हिंसा हो गई।
जी।
यहाँ तक ही अहिंसा नहीं है। अहिंसा में बहुत से आते हैं, जैसे किसी के विचारों का हनन करना, किसी स्वतंत्रता, स्वतंत्र व्यक्ति को हनन कर देना, किसी के विचारों पर अपने विचार थोपना, किसी को अपने समान नहीं समझना। भगवान ने तो कहा आय तुल्य पयासु, अपनी आत्मा की तरह ही दूसरे की आत्मा को समझो। परंतु आजकल क्या है, वैचारिक हिंसा बहुत हो रही है, मानसिक हिंसा बहुत हो रही है, भावनात्मक हिंसा बहुत हो रही है।
जी।
ये हिंसा भी बहुत बड़ी हिंसा है, ये सब सीमा की सीमा है जो हिंसा में ही आती है। तो इसीलिए हिंसा के बहुत से रूप हैं। तो हम यदि इन सबको हम देखते हैं, परिवार में भी छोटी छोटी बातों को लेकर कितनी हिंसा होती है, कितने मनमुटाव होते हैं, ये भी एक हिंसा का ही रूप है। तो परिवार में भी मेलजोल, सामंजस्य, सापेक्षता वो तभी रह सकती है, सह अस्तित्व हो, उसमें आपस में समझौता हो, सामंजस्य हो, व्यवस्था हो, तब परिवार सुखी और शांत रह सकता है। यहाँ पर भी भगवान महावीर की वाणी बहुत कारगर सिद्ध होती है।
जी।
भगवान ने एक अनेकांत का दर्शन दिया। अनेकांत आज पूरे विश्व में व्याप्त है। अनेकांत एक ऐसा सिद्धांत है जो भगवान ने इस दुनिया को देख करके, विश्व को देखकर बहुत बड़ा उपकार किया है, बहुत बड़ी उपकृत की है। अहिंसा, ये अनेकांत स्यादवाद, स्यादवाद दार्शनिक क्षेत्र में वह सम्राट है जिसके सामने आते ही कलह, द्वेष, ईर्ष्या, अनुदारता, संकीर्णता, भ्रष्टाचार आदि जैसी समस्याएं हैं, उनका समाधान अनेकांत से हो सकता है।
जी।
यानी एक ही वस्तु को अनेक तरीकों से देखना। एक व्यक्ति कहता है ये ऐसा है, दूसरा कहता है ये ऐसा नहीं है।
किसी और का पर्सपेक्टिव भी समझना।
अब हम्म उनके विचारों को भी समझिए।
जी। जी।
ये मत सोचिए मैं जो सोच रहा हूँ वही सही है, दूसरे के विचारों को भी सुनो, उसमें भी आपको कुछ सत्य अंशों में कुछ मिल सकता है।
जी।
और दूसरे की बातों पर भी मतलब उनकी निंदा चुगली छोड़ करके उनकी जो गलती है उनको साक्षात बताओ, मुझे ऐसा लगा, आपको ऐसा नहीं लगा, तो वो एक बात होती है। उनकी ईर्ष्या करना, निंदा चुगली करना, ये सब हिंसा के अंतर्गत आता है।
जी।
और अनेकांत तो बहुत बड़ी then है भगवान महावीर की। अनेकांत जो आज लोकतंत्र है वो अनेकांत पर आधारित है। ये डॉक्टर राधाकृष्ण जी ने कहा था कि भगवान महावीर का जो सिद्धांत है वो हमारे लोकतंत्र से मिलता जुलता है। महावीर के अनेकांत के चार बिंदु है, स्वतंत्रता, सापेक्षता, सह अस्तित्व। ये चार चार जो मेन बिंदु है अनेकांत के, वो ही लोकतंत्र के चार बिंदु है। जो व्यक्ति अनेकांत को समझ लेता है वो लोकतंत्र को समझ लेता है, और जो लोकतंत्र को समझ लेता है वो अनेकांत को समझ लेता है। तो इस तरह है हमारा एक अनेकांत है जो बहुत मतलब व्यक्ति की, स्वस्थ समाज की, स्वस्थ परिवार की और स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण कर सकती है।
जी।
अब अहिंसा के अंदर एक छोटे से उदाहरण से बताती हूँ आपको। हज़रत मोहम्मद साहब, उनको एक ऐसा मकान था जहाँ पर एक महिला थी जो वो क्या करती, वो घर का सारा कूड़ा करकट इकट्ठा किया हुआ हज़रत मोहम्मद साहब के सिर पे उड़ेल देती।
अरे!
उनको कोई तकलीफ नहीं होता, इतना वो खुश मिजाज आदमी थे। बस भगवान से यही प्रार्थना करते कि इस महिला को सद्बुद्धि दो।
जी।
अब एक दिन ये बहुत क्रम चलता रहा, डेली चलता रहता।
अच्छा।
तो एक दिन मोहम्मद साहब ने देखा आज तो मेरे सिर पर किसी ने कचरा डाला ही नहीं। तो उनको शंका हो गई। फिर उनको मालूम पड़ा कि वो स्त्री बीमार है, औरत बीमार है।
ओ।
तो वो उस घर में गए और उस महिला ने देखा आज तो कांपने लगी कि अरे मैंने इतने दिन इतने गलत काम किए हैं तो आज मेरे को उनका दंड मिलने वाला है, ये मेरे साथ क्या करेगा, मेरे को आज खूब दंड मिलेगा।
जी।
लेकिन वो देखती रहेगी कि वो हज़रत मोहम्मद साहब तो उसकी सेवा में लग गए।
अरे!
का कैसी बात है, वो उनके चेहरों पैरों में गिरकर फूट फूट कर रोने लगी और उनके पूरे जो दर्शन सिद्धांत था हज़रत मोहम्मद साहब के तो विचार थे, उनमें वो सम्मिलित हो गई और उनको मानने लग गई। ये होती है अहिंसा की पराकाष्ठा। आज इतना तो नहीं हो सकता, फिर भी थोड़ा बहुत तो कर ही सकते हैं जितना संभव हो, तो वो एक अहिंसा की अलग प्रतिष्ठा स्थापित हो जाती है।
जी। जी।
अब अनेकांत है, अनेकांत में भी ऐसे बहुत से उदाहरण हैं। अब महामात्य चाणक्य, उन्होंने प्राचीन समय में इतना था कि एक बहुत काल का प्रभाव बन गया, तो उन्होंने देखा कि जो जनता है उसके लिए कुछ सामान चाहिए, तो उन्होंने घोषणा कर दी कि सर्दी का मौसम है, कंबल और उन्हें कपड़े इकट्ठे किए जाए। घोषणा की कि उनका ये झोंपड़े में रहते थे, इतने बड़े चाणक्य होकर के, और झोंपड़ी पूरी उनकी कंबलों से उन्हीं कपड़ों से भर गई।
जी।
बस उनका ऑर्डर था, कितनी देर लगती। उनसे मिलने के लिए एक विदेशी आदमी आया और उधर एक चोर भी आया। उसको मालूम था सर्दी में उनका पूरा झोंपड़ा भर गया है उन्हीं कपड़ों से, कंबलों से।
हम्म।
लेकिन वो विदेशी देखता ही रह गया कि इतने सारे कंबल पड़े हैं और ये तो फटे पुराने चिथड़े ओढ़ के सो रहा है महामात्य चाणक्य तो।
अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि भाई ये इतने सारे नए कंबलों के ढेर आप ऐसा क्यों उड़ कर सो रहे हैं?
जी।
तो माँ माता जी ने क्या जवाब दिया कि जो आप संकेत कर रहे हो ना, ये मेरे लिए नहीं है, ये जनता के लिए है, जनता की चीज़ जनता के काम आना, मुझे नहीं चाहिए किसी का, मैं अपना जैसा जीवन बसर कर रहा हूँ मैं उसी में खुश हूँ।
अरे वाह! जी।
तो वो विदेशी देख के आश्चर्यचकित हो गया कि कैसा आदमी है, उसके जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ा। वो तो वहाँ से वहाँ चोर चोरी करने वाला था, उसने चोरी छोड़ दी। <laughs> उसने कहा जब महामाता जैसा ऐसा फटे पुराने कपड़ों में रह सकता है तो हम क्यों किसी की चोरी करें, जनता का धन जनता के काम आना।
आपने ये जो अभी स्टोरीज़ बताई हैं मोहम्मद के बारे में, चाणक्य के बारे में, भगवान महावीर के बारे में, इन सब का मूल श्रेय यही है कि जितने भी महान व्यक्ति हुए हैं, उनकी जो जीवन धारणा है, उनका जो रहन-सहन, खान-पान, ये बहुत ही सा, सिंपल, साधारण, बट उनमें जो तेज होता है, उनकी जो टीचिंग्स होती हैं, उनकी जो प्रिंसिपल्स होती हैं, उन्हें उन्हीं के बलबूते पर उनकी इतनी फॉलोइंग होती है या लोग उन्हें इतना फॉलो करते हैं।
सिंपल साधारण, बिल्कुल बिल्कुल।
तो जैसे आप बता रहे थे कि वो औरत बदल गई जिन जो उन पे कूड़ा करकट फेंकती थी, जो ये चोर ने चोरी करना छोड़ दिया।
क्यों उनका प्रयोग था उनके जीवन में,
जी, क्योंकि उनका प्रयोग था। भगवान महावीर ने भी ऐसी अपने जीवन में कई लोगों को छुआ है, कई उनकी टीचिंग्स की वजह से बदले हैं।
इसीलिए सब बदल गए। बदले बदले, चंड कौशिक सर बदला।
जैसे आप बता रहे थे वो सर चंड कौशिक के बारे में, सर्प के बारे में, तो ऐसी और कथा बताइए जो, जो भगवान महावीर ने अपने सिद्धांतों से या अपने इस तेज से, अपनी इस सहम शक्ति से जो उन्होंने लोगों को बदला है।
भगवान महावीर के टाइम में ध्यान की बहुत पद्धति थी, बीच में ये ध्यान की पद्धति विलुप्त हो गई।
जी।
तो ध्यान उसके बाद में गुरुदेव तुलसी ने कहा आचार्य महाप्रज्ञ जी से कि भाई वापिस ध्यान की प्रभावना होनी, और आज ये तनाव के युग में ध्यान की बहुत अपेक्षा है। तो उन्होंने कई ग्रंथों का, कई हर ग्रंथ मतलब कोई ये नहीं भाई इसी धर्म का होना, सब धर्मों के ग्रंथों का निचोड़ निकाल के एक ध्यान की पद्धति उनकी प्रेरणा से बनाई, वो उसका नाम था प्रेक्षा ध्यान पद्धति।
जी।
तो प्रेक्षा ध्यान की जो पद्धति है वो आज पूरे देश विदेश में व्याप्त है, और यहाँ पर भी मैं ये प्रेक्षा ध्यान के प्रयोग करवाने जाती हूँ।
जी।
यहाँ की कोई पुलिस अकादमी ऐसी नहीं है जहाँ मैं नहीं गई हूँ। निशा देखो, आर्मी देखो, एनएफसी देखो, सीआरपीएफ देखो, कहीं भी ये पीटीसी पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज है, एयरफोर्स कॉलेज है, सब जगह मैं ये प्रेक्षा ध्यान के प्रयोग करवाती हूँ और सबको बहुत अच्छा लगता है।
जी।
इससे उनके जीवन में बदलाव भी बहुत आए हैं।
अरे वाह!
नेशनल पुलिस एकेडमी भी। तो ऐसे प्रेक्षा ध्यान के प्रयोग उन्होंने कराया। अब प्रेक्षा ध्यान के प्रयोग के अंदर ध्यान की पद्धति में ये कहाँ से क्या होता है, तो देवताओं में और असुरों में युद्ध छिड़ गया।
जी।
तो देवता ने देखा कि एक आनंद का घट पड़ा है, वो ऐसे ज़मीन पर पड़ा हुआ है तो कोई भी असुर ले जाएंगे, आनंद मग्न हो जाएंगे और इसका सत्यानाश हो जाएगा।
जी।
तो उन्होंने उस घट को उठाकर देखा कि इसको कहाँ रखा जाए, तो कहीं असुरों के हाथ लग गया तो और गलत काम हो जाएगा। खोजते खोजते उन्हें एक स्थान मिला उस आनंद के घट को रखने के लिए, वो था मनुष्य का हृदय।
जी।
वहाँ पर कोई नहीं देखता, मनुष्य के हृदय में उस आनंद के घट को स्थापित कर दिया।
अरे वाह,
अब वो मनुष्य देखता है कि भाई उस हृदय को कौन देखता है, कोई नहीं देखता। वो वहाँ आज भी वो आनंद का घट मनुष्य के हृदय में सुरक्षित है, जहाँ पर हमारा आनंद केंद्र है।
वाह
वहाँ से यदि हम जो हृदय के बीच का जो गड्ढे का स्थान है ना, वहाँ पर आनंद केंद्र है, वहाँ हमारा आनंद का घट स्थापित है।
जी।
यदि हम उस आनंद केंद्र पर, बहुत से केंद्र है ध्यान के, आनंद केंद्र पर यदि हम अपनी ध्यान पद्धति को करते हैं तो हमें एक अपूर्व आनंद मिलता है, अपूर्व उल्लास मिलता है। ये सब प्रयोग करने की बातें होती है।
जैसे आपने बताया अ, हमारी इस कॉन्वर्सेशन के दौरान कि आज का जो मनुष्य है वो केवल अ, धन संपादित करने के चक्कर में है, बहुत ही सेल्फ सेंटर्ड होता जा रहा है। बट ये बहुत ही खूबसूरत बात आपने कही, मतलब एकदम ऐसे दिल को छू गई कि जो आनंद का केंद्र है वो हमारे हृदय में ही बसा हुआ है और हम इतने अनफॉर्चुनेट है कि हम अपने आप से ही इतना जुड़े नहीं हैं कि हम उसे देख पा रहे हैं।
देख पा रहे हैं।
तो Mahavir Jayanti के दिन इससे खूबसूरत मैसेज, इससे खूबसूरत एक वैल्यू I think हमारे दर्शकों के लिए और हो नहीं सकता। अगर आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चीज़ पे सोचिए। अ, महावीर की जो ये वाणी है, ये जो उनका मैसेज है, उस उसे अपनी ज़िंदगी में अ, लाने की, प्रयोग करने की, उसमें डूबने की पूरी पूरी कोशिश करिए। अ, बाहर <laughs>
महावीर ने तो अपरिग्रह परमो धर्म है, अपरिग्रह वो परम धर्म है। आज व्यक्ति परिग्रह बहुत रखता है। भगवान ने कहा कि परिग्रह की क्षमा करो, वरना इतनी आकांक्षाएं, इतनी इच्छाएं होती है मनुष्य के अंदर, एक इच्छा पनपती है, दसों इच्छाएं और तैयार हो जाती है।
जी। जी।
तो उन आकांक्षाओं को खोजते खोजते उनका पूरा ब्यौरा करते करते उसी में दुखी हो जाता है।
जी।
तो आज व्यक्ति धनवान और प्रतिष्ठित होने की महत्वाकांक्षा में अन्याय, शोषण, भ्रष्टाचार, अनैतिक कार्य करते नहीं संकुचाता। जो ये धन की लालसा है वो व्यक्ति को पतन की ओर अग्रसर करती है और बहुत से बुरे बुरे कार्य धन की वजह से आदमी कर रहा है।
जी।
यदि इस धन का सीमाकरण कर लिया जाए भी मुझे इतनी संपत्ति रखनी है उतनी लोगों के लिए, तो वो उसे बहुत कुछ प्राप्त कर सकता है और इससे लोगों का भी भला हो सकता है। तो परिग्रह पाप का मूल है, ये भी बताया गया है कि परिग्रह को सीमा करो।
जी।
इसने बताया संयम है खलु जीवनम, संयम ही जीवन है। संयम के साथ अपना जीवन बसर करोगे तो बहुत सुखी बनोगे, आप स्वयं सुखी बनोगे, परिवार सुखी, देश सुखी, राष्ट्र सुखी, तो सभी सुखी बनेंगे। तो इसीलिए अपने धन का सीमाकरण करो। पर आज तो देखो धन की कोई पार ही नहीं है, आदमी कैसे दौड़ रहा है उसे अपने शरीर का भी भान नहीं है कि मैं क्या कर रहा हूँ, कहाँ जा रहा हूँ, कितने अनैतिक कार्य कर रहा हूँ, वो सब उसके कुछ भी दिमाग में नहीं है।
जी।
एक किसान ने राजा को ठंडा पानी पिला दिया जंगल में, तो <clears throat> राजा बहुत खुश हुआ, उसको फरमान कर दिया कि तुम जो चाहो मेरे से ले सकते हो, इतनी बड़ी उसको इनाम घोषित कर दिया।
जी। <laughs>
तो उसने बस किसान, किसान क्या सभी इतने लालच में आ जाते हैं, तो वो सूर्योदय से सूर्य शास्त्र तक समय दिया कि जितनी तुम इस राज्य की जमीन ले सकते हो ले लो।
अरे बाप रे!
उसने क्या किया कि न पिया न खाया, इतना सूर्योदय से दौड़ लगाता लगाता भागता गया, जितना भागोगे उतनी जमीन, सारी जमीन तुम्हारी है।
<laughs> अच्छा।
तो वो इतना दौड़ता गया, इतना दौड़ता गया, सूर्यास्त तक दौड़ते दौड़ते ऐसा गिरा कि वो उसको एक उसका वहीं पर मृत्यु हो गई, उठ ही नहीं पाया।
उठ ही नहीं पाया।
बस कितनी जमीन उसके हिस्से लगी, सिर्फ वो दो गज।
दो गज। बिल्कुल।
उसी में वो अपना संतोष, यही वो ढंग से चलता तो कुछ जमीन भी प्राप्त करता, संतोष भी रहता, जीवन भी बचा सकता।
जी।
तो वास्तव में आज वे ऐसे ही व्यक्ति दौड़ भाग कर रहे हैं, न शरीर का भान न खाने का भान, बस धन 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 के पीछे दौड़ रहे हैं।
निर्मला जी, ये सब तो हमने बात करी भगवान महावीर के सिद्धांतों के बारे में, उनके जीवन के बारे में। Mahavir Jayanti के दिन जैन क्या करते हैं, मतलब उनकी उस दिन की सुबह से शाम तक उनकी क्या विधि होती है, किस तरह से वो पूजन करते हैं, उसके बारे में भी हमारे दर्शकों को बताइए।
इसमें क्या है कि भगवान महावीर को मनाने वाले जैन धर्म के कई शाखाएं हैं।
जी।
दिगंबर है, श्वेतांबर है। दिगंबर अपने तरीके से पाठ पूजा करते हैं भगवान की, और श्वेतांबरों में भी मूर्ति पूजक भी है, स्थानकवासी भी है, मंदिर मार्गी भी है, आपके तेरापंथी भी है।
जी। जी।
तो मंदिर वाले मंदिर में जाते हैं, मंदिर में भगवान की पूजा करते हैं, उपवास वाले उपवास भी रखते हैं, व्रत भी करते हैं, और जो अपना भगवान महावीर का जाप करते हैं, ध्यान में तल्लीन होते हैं, वो भी बहुत है।
जी।
और जन्मदिन के दिन सब भाई जुलूस और भी बहुत बड़ा निकलता है।
जी।
पूरे जैन लोग, चारों समाज के, सब समाज के जैन लोग उस समय इकट्ठे होकर अपने अपनी संस्थाओं के साथ पूरा जुलूस ठाट बाट से निकालते हैं, गाजे बाजे के साथ।
रथ यात्रा होती है। जी। अरे वाह! जी।
तो वो भी एक बात होता है। तो उस दिन प्रोग्राम भी बहुत बड़ा चलता है, बहुत कार्यक्रम होता है भगवान महावीर की वाणी के बारे में, भाई भगवान ने क्या क्या किया, अब हमें उन्हें कैसे करना चाहिए।
जी। जी।
लेकिन वास्तव में जब हम भगवान महावीर की वाणी को अपने जीवन में उतारते हैं तभी सब कुछ ठीक होता है।
जी।
महावीर को जानना एक बात है, मानना एक बात है, उससे भी बड़ी बात है भगवान महावीर को जीना।
जी।
जो भगवान महावीर को अपने जीवन में जीता है वो सबसे बड़ा आदमी होता है। आज जैनी भी ये समझे कि हम भगवान महावीर की जयंती मना रहे हैं, लेकिन अपने जीवन में उसको कितना उतार रहे हैं, तभी सार्थकता होती है।
जी।
हो सकते हैं हम इतना नहीं उतार सकते, लेकिन भगवान की महावीर के कुछ अंशों की वाणी भी हर साल उतारी जाए तो हमारे जैन समाज का बहुत सुधार हो सकता है और बहुत जैन समाज स्वस्थ बन सकता है।
जी। जी।
आज जैन समाज की एक अलग ही पहचान है, कहीं भी जाओ जैन, जैन का फूड भी अलग है।
जी। जी।
तो फिर भगवान महावीर के साथ मनुष्य
<laughs> क्योंकि उसे सात्विक खाना माना जाता है जिसमें जो धरती के नीचे उगी हुई चीज़ हम नहीं खाते because उसमें कीटाणु ज़्यादा होते हैं या उसमें जीव ज़्यादा होते हैं, तो उसे सात्विक खाना माना जाता है, जिसकी प्योर वेज, जिसकी आज पूरे देश में पूरे दुनिया में बहुत ही एक एक अवेयरनेस आ चुकी है।
प्योर वेज। हम्म
तो हम ये देख रहे हैं कि जाने अनजाने में हम भगवान महावीर की जो प्रिंसिपल्स है, जो उनकी विचारधारणा है, वो कहीं ना कहीं फॉलो कर रहे हैं, बट हमें उसका ज्ञात नहीं है। तो जितना हम कॉन्शियस हो जाए इस चीज़ के बारे में।
हम्म
चलिए आज हम Mahavir Jayanti के इस पावन अवसर पर निर्मला जी की बताई हुई बातों पर विचार करेंगे।
भगवान महावीर का अनेकांत में इतना बढ़िया बताया है कि लाखों लाखों लोगों की तुमने प्यास बुझाई है, लाखों लाखों लोगों की तुमने प्यास बुझाई है, अनगिन आस्थाओं की तुमने बगिया महकाई है।
जी।
अनेकांत का दर्शन एक तुम्हारी ऐसी मौलिकता, तभी ज्वाल पर बैठा विश्व देता तुम्हें बधाई है, विश्व देता तुम्हें बधाई है।
अरे वाह,
महावीर की वंदना करूं सुबह और शाम, शांत दांत गंभीर बन, पाऊं ज्योतिर्धाम, पाऊं ज्योतिर्धाम।
अरे वाह, बहुत ही बहुत ही खूबसूरत। मुझे तो ये भी लग रहा है कि हमसे बात करने में आप इतनी लीन हो चुकी हैं भगवान महावीर के you know इस पूजन में और इस साधना में, वो वो तेज और वो पैशन आप में भी दिख रहा है Nirmala ji. Thank you very much कि आज आप हमारे साथ स्टूडियो में आई, हमारे साथ जुड़ी। भगवान महावीर के इस uh, पावन Mahavir Jayanti के दिन uh, आपने जो भगवान महावीर की वाणी है, जो उनकी शिक्षा है, हमारे दर्शकों तक पहुंचाने में हमारी मदद करी है। मैं दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगी कि Mahavir Jayanti के दिन जो नौकार की पूजा होती है, उससे जो वाइब्रेशंस होती हैं, उसे महसूस करना जैन जैन धर्म के लिए भी एक बहुत ही ख़ास इंसिडेंट होता है, एक ख़ास मौका होता है।
लेकिन होना चाहिए उस नौकार मंत्र में हम एकाग्रचित्त होकर करें तो हमको वाइब्रेशन मालूम पड़ेगा कि क्या होता है।
तो जी। जी जी जी।
हम नौकार करें, मन हमारा भटके तो फिर वो उतना फल नहीं मिल पाता।
जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो नौकार की अगेन बहुत इंटरनेशनल रिकग्निशन हुई है नौकार मंत्र की भी, तो ये Mahavir Jayanti का और महावीर भगवान से जुड़ा ये भी एक बहुत ही पावरफुल मंत्र है जो जैन बहुत ही इसे पावन मानते हैं।
Mahavir Jayanti के इस पावन अवसर पर मैं सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ, बहुत हार्दिक अभिनंदन करती हूँ और निर्मला जी का तहे दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ कि वो आज हमारे साथ स्टूडियो में आए। Mahavir Jayanti और भगवान महावीर की शिक्षा और उनके वैल्यूज़, प्रिंसिपल्स के बारे में हमारी दर्शकों से अवगत कराया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया Nirmala ji, thank you so much. की
मैं भी आपको बहुत बहुत आभार ज्ञापित करूं या धन्यवाद करूं यहाँ के दूरदर्शन वालों के भी और आपका भी, जो मुझे इतना सुंदर भगवान महावीर की वाणी का प्रचार करने का, बात करने का बहुत अच्छा मौका दिया।
जी बात करने का या जी।
बहुत अच्छी बात लगी। इस तरह भगवान महावीर की वाणी से हम अपने आप को शुद्ध, शांत और पवित्र बनाएं। इन भावनाओं के साथ
जी, जानते सब हैं, मानते सब हैं, बस ज़रूरत है उस चीज़ को अपने अंदर स, उस उतारने की, उस चीज़ में अपने आप को डुबाने की और अपने आप को समाने की।
जीवन में उतारना।
बस इसी बात पर मैं आपकी दोस्त होस्ट पूनम गोलेचा आप सबसे विदा लेती हूँ। जय जिनेंद्र।